कभी कभी बार आपका paytm account जब ब्लॉक हो जाते हैं तब आपको उसको अनब्लॉक करने का ज़रूरत रहता है। ठीक उसी तरफ से कभी कभी बार आपका paytm account ओपन है बट उसको क्लोज नहीं तो ब्लॉक करने का ज़रूरत रहता है। इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा आप लोग किस तरह से paytm account को क्लोज और ब्लॉक कर सकते हैं। नमस्कार, मेरा नाम है विकास और आप देख रहे हैं bikash TECH. चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इसके पहले आपका प्ले स्टोर में जाके paytm ऐप को लेटेस्ट वर्जन में अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद आपका paytm ऐप जो है ओपन कर लेना है। ऐप ओपन करने के बाद आपका फ़ोन में जो पासवर्ड है, पासवर्ड आपको दे के paytm में आ जाना है। इसके बाद देखिए इस तरफ का इंटरफेस आएगा। पहले जब ओपन कर रहे हैं इसके बाद देखिए ऊपर में एक डॉट दिखाई देता है। इस डॉट में आपको ये जो छोटा करके थ्री डॉट दिखाई दे रहा है, ठीक है, प्रोफाइल का लोगो में, तो इधर आपको टैप करना है। टैप करने के बाद देखिए आपको नीचे में स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद इधर एक ऑप्शन मिल जाते हैं twenty four into seven help and support, ये वाला ऑप्शन में आपको जाना है। जाने के बाद देखिए दोस्तों आ, आपको इधर स्क्रॉल करते जाना है, ठीक है। स्क्रॉल करने के बाद आपको व्यू ऑल सर्विस करके एक ऑप्शन दिखाई देते हैं, इधर आपको टैप करना है। टैप करने के बाद देखिए आपको एक ऑप्शन मैं आपको बताता हूँ, प्रोफाइल सेटिंग, ये वाला जो ऑप्शन आप देख पा रहे हैं प्रोफाइल सेटिंग, ये वाला ऑप्शन में आपको जाना है। जाने के बाद देखिए चैट विथ अस, ये वाला जो ऑप्शन है इधर आपको टैप करना है। टैप करने के बाद देखिए आपके पास बहुत सारा ऑप्शन आ जाएगा। मैं थोड़ा सा फ़ोन को पास लेके आता हूँ और दिखाता हूँ। ये देखिए इतना सारा ऑप्शन है आपके पास। ये सब ऑप्शन चूज करने से पहले आप समझिए जो कौन सा आपका काम का है और क्या-क्या काम का है। पहले नंबर पे है, एक नंबर पे है जो आई लॉस्ट माई फ़ोन और I want to block my account, ये वाला जो ऑप्शन है ये क्या काम का आता है। ये वाला जो ऑप्शन है आपका अकाउंट ब्लॉक हो जाएगा, बट आप चाहे तो कभी भी कस्टमर केयर में कॉल करके, नहीं तो paytm cyber cell at the rate Paytm dot com इधर मेल करके आपका रिक्वायरमेंट अनुयायी ओपन कर सकते हैं, ठीक है। आप खुद ब्लॉक कर रहे हैं, इसको ओपन कर सकते हैं आपका प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स देके। इसके बाद देखिए नीचे में एक ऑप्शन देता है, मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, आई वांट टू क्लोज और डिलीट माई अकाउंट. ये जो चीज़ है ये आप मतलब ध्यान से समझिए, ये आप एक बार कर देंगे तो कभी भी Paytm mall, Paytm BC agent, Paytm service agent, Paytm business, Paytm money, जितना भी सारा paytm का ऐप है सब डिलीट, मतलब सब परमानेंटली ब्लॉक हो जाएगा। आप कभी भी ओपन नहीं कर पाएंगे, paytm का कुछ भी सर्विस आप नहीं ले पाएंगे। ये वाला जो ऑप्शन है आई वांट टू क्लोज और डिलीट माई अकाउंट, ये वाला जो ऑप्शन है।
तो मैं पहले आप लोगों को दिखाता हूँ ब्लॉक, और ब्लॉक में क्या होता है, ब्लॉक में भी सब कुछ ब्लॉक हो जाएगा। paytm वॉलेट, paytm मनी, उसके बाद paytm business, paytm BC agent है आप तो वो भी ब्लॉक हो जाएगा, सब ब्लॉक हो जाएगा। बट आप मेल करके इसको ओपन कर सकते हैं, बट ये वाला मेल करके कुछ भी नहीं होगा, फ़ायदा नहीं होगा, ये डिलीट हो जाएगा परमानेंटली, ठीक है। तो पहले नंबर पे देखिए, I lost my phone and I want to block my account, ये वाला ऑप्शन मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। मैं ब्लॉक नहीं करूँगा, मैं आपको सिर्फ प्रोसेस दिखा दे रहा हूँ। ये वाला ऑप्शन में आपको टैप करना है। टैप करने के बाद इधर देखिए, मैं थोड़ा सा ये देखिए दोनों ऑप्शन आया है, I want to block my account previous if you for mistake, I want to log out from all device payment link and apps. आप लॉग आउट करना चाहते हैं ऑल डिवाइस से और अपना ये डिवाइस से, तो ये वाला ऑप्शन नीचे का ऑप्शन चूज करना है। और आप चाहते हैं अकाउंट को ब्लॉक करने के लिए तो आपको ये वाला ऑप्शन में टैप करना है। तो I want to block my Paytm account, ठीक है। देखिए मैंने ये वाला ऑप्शन चूज कर दिया है, ठीक है। इसके बाद देखिए ये लोग बोल रहा है आपका जो अकाउंट है ब्लॉक हो जाएगा, ठीक है। तो आपका Paytm including Paytm wallet, Paytm bank account, Paytm money account and Paytm for business account, ठीक है। नीचे में एक ऑप्शन दिखा दिखा रहा है, देखिए प्रोसीड टू ब्लॉक, ये वाला ऑप्शन मैं नहीं करूंगा। ये वाला ऑप्शन मैं टैप करूंगा तो अकाउंट ब्लॉक हो जाएगा, मैं नहीं करूंगा। इसके बाद से आपको खुद करना है। इसके बाद चलिए मैं डिलीट करके अकाउंट को दिखाऊंगा आज आप लोगों को, मैं डिलीट करके दिखाऊंगा अकाउंट पूरा फुल प्रोसेस। मैं बैक कर लेता हूँ, फिर से मैं जाता हूँ चैट विद आस में चले जाता हूँ। ये हो गया ब्लॉक का। इसके बाद आते हैं I want to close और डिलीट माई अकाउंट, ये वाला ऑप्शन मैं टैप करता हूँ। टैप करने के बाद आपको कुछ टाइम वेट करना है, ये लोग रिप्लाई करेगा। देखिए इधर जितना भी सारा बताया गया है, जितना भी सारा आप ध्यान से पढ़ लीजिए, ठीक है, सब कुछ पढ़ लीजिए आप। मैं आपको जो बताया हूँ ऑल सर्विस डिलीट हो जाएगा, ऑल सर्विस जितना भी सारा है, पेमेंट किया है, पेमेंट मेथड है, किसी भी ऐप के साथ लिंक है, सब कुछ सब कुछ सब कुछ डिलीट हो जाएगा। और आपका ये जो अकाउंट पूरी, ये जो नंबर है पूरी तरह से paytm आप यूज ही नहीं कर पाएंगे कभी भी ज़िंदगी में। तो ये आप ध्यान से पढ़ लीजिए, मैं आप लोगों को बता दिया हूँ, ये आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। और एक टाइम देते हैं ज़िंदगी भर भाई, ये एक टाइम देते हैं टेन ईयर के लिए, टेन ईयर के लिए मतलब टेन ईयर से मतलब टेन ईयर के बाद आप यूज कर सकते हैं इसको शायद चाहे तो। इसके बाद देखिए एक ऑप्शन दिया जाता है क्लोज अकाउंट, ये वाला ऑप्शन, इधर आपको टैप करना है। टैप करने के बाद देखिए आपको paytm ऐप चूज कर लेना है। मैं paytm ऐप चूज कर लेता हूँ।
इसके बाद देखिए दोस्तों, इधर कुछ रीजन बता दिया जा रहा है जो आप किस लिए इस अकाउंट को क्लोज करना चाहते हैं, ठीक है। तो आप जो भी अपना जो आ, मतलब जो प्रोफेशनल है आप इधर दे सकते हैं, I have a two account और I do not have a access to this number, I do not use Paytm account, जो भी आप करना चाहते हैं कर सकते हैं। I do not happy with Paytm service and others करके आप कर सकते हैं। तो मैं बोल देता हूँ I do not use Paytm account, ये वाला ऑप्शन टैप करके close my account, close my account करके एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, आप देख पा रहे हैं क्लोज माई अकाउंट, इधर आपको टैप करना है। टैप करने के बाद देखिए दोस्तों, दोस्तों कॉल आ गया था फ़ोन में, इसलिए वीडियो आ, होना बंद हो गया था, इसलिए मैं फिर से बना रहा हूँ। देखिए आपका अकाउंट अभी सक्सेसफुली क्लोज हो चुका है, सक्सेसफुली क्लोज, ठीक है। आप अभी आप इस अकाउंट से कुछ भी नहीं कर सकते हैं, ठीक है। आपका paytm ऑल सर्विस डीएक्टिवेट कर दिया गया है, ठीक है। इस तरफ से आपका अकाउंट को आप डीएक्टिवेट कर सकते हैं बहुत सिंपल से। वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए और हमारा चैनल है बहुत छोटा चैनल है, आप लोगों को रिक्वेस्ट करता हूँ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अच्छा रहिए, नमस्ते।